नमस्कार दोस्तों दोस्तों पुनः स्वागत है आपका अपने चैनल Shree Banker Yogi की एक नए वीडियो में। दोस्तों जैसा कि आप थंबनेल से जान चुके हैं, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं personal loan के बारे में। personal loan क्या होता है, personal loan आप बैंक से कैसे ले सकते हैं, इन सारे बिंदुओं पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस चैनल पर हम आपके लिए छोटी-छोटी फाइनेंशियल वीडियो लाते रहते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपने चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो कृपया चैनल को Subscribe कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बिना किसी समय को वेस्ट किए हुए हम लोग personal loan के विभिन्न बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा करते हैं, पॉइंट वाइज चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे personal loan होता क्या है, आप personal loan किस पर्पज से ले सकते हैं। दोस्तों जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि personal loan आप अपने व्यक्तिगत यूज के लिए, इसको व्यक्तिगत ऋण भी बोलते हैं। personal loan आप अपने किसी भी व्यक्तिगत यूज के लिए ले सकते हैं। आपको किसी मैरिज के पर्पज से लेना है तो आप ले सकते हैं, एजुकेशन के पर्पज से, बच्चों के एजुकेशन के पर्पज से या खुद के एजुकेशन के पर्पज से यदि आप जॉब कर रहे हैं तो आप personal loan ले सकते हैं। यदि आप घर के लिए कोई आइटम परचेज करना चाहते हैं, आप मेडिकल के पर्पज से लोन लेना चाहते हैं, यदि आप ट्रैवल के पर्पज से लोन लेना चाहते हैं तो आप personal loan ले सकते हैं। personal loan में बैंक आपसे कोई प्रतिबंध भी नहीं लगाता। आप जहां से भी लोन लेते हैं वहां से आपको कोई भी प्रतिबंध नहीं लगता कि हाँ आप इस धन का, इस ऋण का, इस लोन का इस पर्पज में यूज करेंगे। इससे आप कोई सिक्योरिटी क्रिएट करते हैं नहीं करते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। हाँ, इसमें एक कंडीशन रहती है कि आप इससे जो भी लोन लेंगे वो किसी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में, किसी प्रतिबंधित एक्टिविटीज़ में उसका यूज नहीं करेंगे। दोस्तों आप देखते हैं इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है। जैसा कि आप जानते हैं कि personal loan दूसरे लोन के कंपेयर में थोड़ा महंगा होता है। इसके कई सारे रीजन हैं। मेन रीजन इसका ये है कि इसमें कोई सिक्योरिटी क्रिएट नहीं होती। यदि आप हाउसिंग के लिए लोन लेते हैं, घर बनाने के लिए लोन लेते हैं, तो आपको घर बनाना पड़ता है और वह घर आपको बैंक के फेवर में मॉर्गेज करना पड़ता है, बंधक करना पड़ता है। यदि आप गाड़ी के लिए लोन लेते हैं, व्हीकल के लिए लोन लेते हैं, टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, तो वो व्हीकल आपको बैंक के फेवर में हाइपोथिकेट करनी पड़ती है, बैंक के फेवर में उसको गिरवी रखना पड़ता है। यदि आप स्टॉक के लिए लोन लेते हैं, यदि आप दुकान के लिए लोन लेते हैं, तो आपको जो भी दुकान पे स्टॉक रहता है उसको बैंक के फेवर में हाइपोथिकेशन करना पड़ता है। यदि आप किसी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में लोन लेते हैं तो आपको वह प्रॉपर्टी बैंक में गिरवी रखनी पड़ती है, मॉर्गेज रखनी पड़ती है। लेकिन personal loan में ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं रहती है। आपको personal loan में कोई भी सिक्योरिटी बैंक के पास नहीं रखनी होती। कभी-कभी यह जरूर देखा गया है कि बैंक किसी थर्ड पर्सन को आपके लोन में एज ए गारंटर लेते हैं, लेकिन कोई भी कोई कोलेटरल सिक्योरिटी बैंक आपसे personal loan के केस में नहीं लेते हैं। यही मेन रीजन है कि personal loan अनसिक्योर लोन होने के कारण अदर लोन के कंपेयर में महंगा हो गया है। किसी भी लोन से कंपेयर करें, अगर हाउस लोन से आप कंपेयर करते हैं तो personal loan तीन से चार परसेंट, पाँच परसेंट तक महंगा होता है। किसी किसी प्राइवेट बैंकों में या किसी किसी एन बी एफ सी में personal loan आठ से दस परसेंट तक महंगा होता है हाउस लोन के कंपेयर में।
आज के प्रेजेंट सिनेरियो में देखा जाए तो personal loan 14 से पंद्रह परसेंट के बीच में मिल रहा है। यदि आपकी क्रेडिट रिस्क प्रोफाइल अच्छी है, यदि आप गवर्नमेंट जॉब में हैं तो बैंक आपको 10 से 11 परसेंट पर भी आज की डेट में personal loan ऑफर करते हैं। यदि आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो भी बैंक आपको personal loan अच्छे रेट पे ऑफर करते हैं यदि आपकी रेगुलर इनकम आ रही है तो। यदि आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, यदि आप कोई प्रोफेशनल कर रहे हैं, यदि आपकी इनकम अच्छी है, यदि आपके रेगुलर इनकम आ रही है, बैंक में अच्छा लेन देन है, बैंक में ऐसा ट्रांजैक्शन है, तो बैंक आपको personal loan अच्छे रेट पे ऑफर करते हैं। यदि आपकी इनकम कम है तो बैंक आपको personal loan हायर रेट पे ऑफर करते हैं। personal loan में रेट ऑफ इंटरेस्ट के हाई होने का मेन रीजन यही है कि बैंक के पास इसकी कोई सिक्योरिटी नहीं रहती, आपकी कोई सिक्योरिटी बैंक के पास नहीं रहती। हाई रिस्क लोन होने के कारण high rate of interest personal loan पे अप्लाई होता है। एलिजिबिलिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे दोस्तों? मैक्सिमम बैंक आज के टाइम में personal loan पचास हज़ार रुपये से लेकर पाँच पच्चीस लाख रुपए तक का लोन ऑफर करते हैं। ये आपकी इनकम पे डिपेंड करता है। यदि आप सैलरी पर्सन हैं तो आपकी मंथली इनकम कितनी है, यदि आप बिजनेस करते हैं, यदि आप किसी प्रोफेशनल में हैं तो आपका आईटीआर में आपकी ईयरली इनकम कितनी आ रही है, बैंक इस पर कैलकुलेट कर देंगे। इसके अलावा आपके डेली लाइफ में जितने भी एक्सपेंसेस आते हैं ना, बैंक उसको माइनस कर देते हैं। आपके कोई लोन चल रहा है ना तो बैंक उसको भी माइनस कर देते हैं। आप इनकम टैक्स कितना पे करते हैं ना, बैंक उसको भी माइनस करने के बाद आपका जो इनकम बचती है उस पर आपकी लोन का कैलकुलेशन करते हैं। सपोज करिए आपकी मंथली इनकम एक लाख रुपये है, ठीक है ना, बैंक उसमें एक लाख रुपए में मोटा मोटा चालीस चालीस परसेंट, चालीस हज़ार रुपये आपके डेली एक्सपेंसेस के रूप में माइनस कर देंगे तो आपके महीने की जो इनकम बचती है ना वो साठ हज़ार रुपये बचेगी, ठीक है। उसके बाद यदि आप दस हज़ार रुपये महीने का इनकम टैक्स पे करते हैं तो बैंक उसको भी माइनस कर देंगे तो आपकी इनकम पचास हज़ार रुपये बचती है। यदि आप बीस हज़ार रुपये की सपोज करिए होम लोन की ई एम आई पे करते हैं ना तो बैंक उसको भी माइनस कर देंगे तो आपकी जो रेस्ट इनकम बचेगी, जो जिससे आप ई एम आई पे कर सकते हैं, वो तीस हज़ार रुपये बचेगी। यदि आप कुछ और भी एल आई सी का पेमेंट या किसी भी लाइफ इंश्योरेंस का पेमेंट कर, पेमेंट करते हैं, सपोज करिए आप दस हज़ार रुपये पेमेंट कर रहे हैं पर मंथ, तो बैंक उसको भी माइनस कर देंगे तो आपका जो रेस्ट अमाउंट बचेगा वो बीस हज़ार रुपये बचेगा, जिस पे आप लोन की ई एम आई पे कर सकते हैं। अब बैंक आपसे बीस हज़ार रुपये पर आपकी लोन की ई एम आई का कैलकुलेशन करेगा, इस बेसिस पे आपके लोन की एलिजिबिलिटी काउंट होगी। इसी तरह आप अपने लोन का, आपको कितना लोन मिल सकता है बैंक से, अपनी लोन की एलिजिबिलिटी कैलकुलेशन कर सकते हैं। दोस्तों इसका एक चार्ट हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से अपने personal loan की कितनी एलिजिबिलिटी बनती है आप वहां से इसका कैलकुलेशन इजीली कर सकते हैं। अब आपको गूगल पे भी कई सारे चार्ट मिल जाएंगे, कई सारे ऐप भी आते हैं जिससे आप अपने personal loan की या किसी तरह के किसी भी लोन की आपकी क्या एलिजिबिलिटी होती है, आपकी क्या एलिजिबिलिटी बनेगी, उस पर आप इसका कैलकुलेशन कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट बैंकों के लिए ये एलिजिबिलिटी थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होती है। प्राइवेट सेक्टर के बैंक थोड़ा अलग रूल फॉलो करते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर का बैंक थोड़ा अलग रूल फॉलो करते हैं, N B N B F C non banking finance company थोड़ा अलग रूल फॉलो करती है। लेकिन मोटा मोटा कंसेप्ट सब, सबका यही रहता है क्योंकि सारे bank reserve bank of India के रूल से गवर्न होते हैं।
डॉक्यूमेंट क्या लगेगा? दोस्तों, personal loan के लिए, सैलरी क्लास के लिए तो डॉक्यूमेंट थोड़ा अलग होता है। जो लोग बिजनेस में हैं, जो लोग प्रोफेशनल में हैं, उनके लिए डॉक्यूमेंट अलग होता है। केवाईसी डॉक्यूमेंट सबके लिए सेम होगा। किसी का कोई लोन चल रहा है, कोई एलआईसी का पेमेंट कर रहा है, किसी इंश्योरेंस का पेमेंट कर रहा है, वो सारे डॉक्यूमेंट तो सेम ही रहते हैं। पर डिफरेंट रहता है कि सैलरी में और रिटर्न में। यदि आप जॉब करते हैं ना, तो आपको तीन महीने की सैलरी स्लिप बैंक डिमांड करती है। दो साल का Form 16 जिसमें आपके सारे डिडक्शन होते हैं वो बैंक डिमांड करती है। इसके साथ आपको अपना फ़ोटो देना होगा और साथ में personal loan के लिए आपको लोन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होता है। यदि आप बिजनेस करते हैं तो बैंक आपसे तीन साल का, किसी किसी केस में दो साल का रिटर्न मांगती है। इसके अलावा यदि आपका कोई लोन चल रहा है तो उसका स्टेटमेंट बैंक आपसे डिमांड करती है। इसके अलावा personal loan में कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं होता। personal loan में आपको मिनिमम डॉक्यूमेंट पे आपको बैंक लोन ऑफर करती है। दोस्तों, अब बात करते हैं चार्जेस क्या होगा। आप बैंक से जब भी कोई लोन लेते हैं ना, आप किसी भी तरह का कोई भी लोन लेंगे ना, तो बैंक आपसे चार्ज तो लेगी ही लेगी। बैंक अपने एक्सपेंसेस को रिकवर करने के लिए, अपने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए चार्ज तो आपसे लेती है। यह चार्ज कई तरह का हो सकता है। सबसे पहले बैंक आपसे प्रोसेसिंग चार्ज लेता है, लोन के प्रोसेस करने के लिए प्रोसेसिंग चार्ज लेता है। अगर हम personal loan की बात करेंगे तो बैंक आपसे प्रोसेसिंग चार्ज लेता है, बैंक आपसे डॉक्यूमेंटेशन चार्ज लेता है। किसी कोई कोई बैंक यदि आप प्री प्री पेमेंट करते हैं ना, तो प्री पेमेंट पेनल्टी भी लेता है। दोस्तों, आज के टाइम में देखा गया है कि personal loan के लिए जो अच्छे क्लाइंट होते हैं ना, जो सर्विस सेक्टर के लोग हैं ना, या जो प्रोफेशनल लोग हैं ना, या जो जो बिजनेस में अच्छे लोग हैं ना, उनको लोन ऑफर करने के लिए बैंक कोई भी चार्ज नहीं लेता। इवन बैंक आपसे प्रोसेसिंग चार्ज भी नहीं लेता, बैंक आपसे प्री पेमेंट पेनल्टी भी नहीं लेता, बैंक आपसे डॉक्यूमेंटेशन चार्ज नहीं लेता। हाँ, बैंक आपसे केवल इंटरेस्ट लेता है लोन, personal loan ऑफर करने के लिए। आप जब भी कभी personal loan लेना चाहें ना, आप सबसे पहले कंपेयर करिए किस बैंक का चार्ज मिनिमम है जहां से हम personal loan ले सकते हैं। जब भी आपके मन में इच्छा होती है personal loan लेने की, या जब आपको रिक्वायरमेंट लगता है personal loan लेने की, सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि आप personal loan कहाँ से लें। दोस्तों, मेरा सजेशन है कि आप personal loan सबसे पहले वहाँ पे ट्राई करिए जहाँ आपका अकाउंट चल रहा हो। तो इसके कई सारे कारण होते हैं, क्योंकि यदि आप सैलरी क्लास के हैं ना, तो आपकी सैलरी एवरी मंथ बैंक में जमा हो रही है, इसके लिए बैंक को ज़्यादा प्री इंस्पेक्शन ड्यू डिलिजेंस करने की जरूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों, यदि आपकी सैलरी रेगुलर आ रही है ना, बैंक आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट में भी कंसेशन देते हैं, आपको कम रेट पे personal loan ऑफर करते हैं। personal loan के लिए आप प्राइवेट सेक्टर में भी जा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के जितने भी अच्छे बैंक हैं वो भी आपको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन ऑफर करते हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है ना, आप personal loan के लिए किसी भी थर्ड पार्टी ऐप पे ना जाएं, क्योंकि यहाँ पे आज के समय में बहुत ज़्यादा चीटिंग हो रही है और आपको हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बीस परसेंट तीस परसेंट के रेट पे personal loan ऑफर किया जा रहा है। और यदि आप गवर्नमेंट जॉब में हैं या यदि आप किसी अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी में हैं, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है आप किसी भी गवर्नमेंट बैंक में जाइए, वहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी अच्छा मिलेगा। या आप प्राइवेट सेक्टर में जो अपर क्लास के बैंक है ना, उसमें जाइए, वहाँ पर भी रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी अच्छा मिल रहा है। कोई भी बैंक आपको personal loan के लिए डिनाई नहीं करेगी। दोस्तों, personal loan के रिगार्डिंग मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप घर बनाने के लिए personal loan ना लीजिए। घर बनाने के लिए आप हाउसिंग लोन ले सकते हैं, वो personal loan से कहीं ज़्यादा सस्ता मिलेगा आपको। आप गाड़ी परचेज करने के लिए, व्हीकल परचेज करने के लिए personal loan मत लीजिए।
आप व्हीकल परचेज करने के लिए व्हीकल लोन लीजिए, यह भी आपको personal loan से सस्ता मिलेगा। आप एजुकेशन के पर्पस पर्पस से भी personal loan ना लीजिए, क्योंकि आप एजुकेशन के पर्पस से अगर एजुकेशन लोन लेते हैं ना तो वो भी आपको personal loan से सस्ता पड़ेगा। आप स्टॉक परचेज करने के लिए अर्थात बिजनेस रन करने के लिए भी personal loan मत लीजिए। आप बिजनेस के लिए जो भी आप लोन लेते हैं ना, वो भी आपको personal loan से सस्ता मिलेगा। सारे लोन के कंपेयर किया जाए तो personal loan इन सारे लोन से महंगा पड़ता है। personal loan आप तभी लीजिएगा जब आपको पास इन सारे लोनों के लेने के लिए कोई ऑप्शन ना हो, तभी आप personal loan के लिए जाइएगा, नहीं तो आपको ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा और आपके जेब पे ज़्यादा बोझ पड़ेगा। दोस्तों, personal loan से संबंधित कोई भी क्वेरी हो, डॉक्यूमेंट की लिस्ट हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इसके अलावा यदि कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा। यदि आपको वीडियो जरा भी पसंद आई हो ना, कृपया चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, जिससे हम आपका सहयोग हमको मिलता रहे। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।